आशिशित सुबह के लिए परमिश्वर को धन्यवाद दे रहा हूँ, परमिश्वर के बड़े नाम की महिमा हूँ लुकार रचिट्सु समच्छार, दस्रह अधियाई के 43 और 44 वच्छे जब वे उन दिनों को पूरा करके लोटने लगे, तो बालक ईश्व एरुशले में रह गया और यह उसके माता पिता नहीं जानते थे वे यह समझ करकि वो अन्या यात्रियों के साथ होगा, एक दिन का पड़ाव निकल गए और उसे अपने कुटुम्बियों और जान पहचान वालों में दूंडने लगे इस आशिशित वच्छन के आदार पर समझ और दुरुडता के विश्व में मनन करने हाजम प्रभू में शर्नगात होंगे इस्व मसी के माता पिता हर साल फसर का पर्व मनाने एरुशले में चाया करते थे और जब इस्व मसी बारा साल के थे वे हमेशा की तरह पर्व मनाने गए पर्व के बार जब वापस लोट रहे थे बालक इस्व एरुशले में ही रह गये और यह बात माता पिता न जानकर वे समझने लगे कि अन्य यात्रों के साथ एशु भी होगा बालग एशु माता पिता के इच्छा के अनूसार पहले भी यानि उनके बारावे उमर तक ऐसे बरतफ किये होंगे इसलिए उसके माता-पिता ने समझा होगा ऐसा मैं भी समझ रहा हूँ हर साल वे फसर का पर्व मनाने चाते हैं बारावे उमर में जब ईशू के साथ वे जा रहे हैं यह अनूबव वहा हुआ ऐसा है तो पचले बारा सालों में ईशू मके साथ माता-पिता के साथ अन्य यात्रियों के साथ यात्रा करने का अच्छानूब वहा हुआ लेकिन इस बार ईशू मसी एरुशले में अकेले ही रहे गए और एक दिन का पड़ाव निकल जाने पर माता-पिता इशू को अन्य यात्रियों के बीच में डूम देने लगे फिर भी जब इशू नहीं मिले तो वापस यात्रा करने के लिए तयार हुआ और उसी तरह मंदिर में पहुच कर उन्होंने इशू को वहाँ पे देखा मुझे सुनने वाले प्रियों लोगों हमें केवल एक समझ के आदार पर यात्रा नहीं करना रहे हे माता पिता अपके बच्चों के बार में एक समझ उनके पिछले जिंदेगी के आदार पर आपको होगा परन्तु आपका जो समझ है वो हमेशा सच नहीं होगा इसलिए दुरुड़ता पाक कर हमें आगे बढ़ना है बालक और बालिका के समय पर हमारे बच्चे भी समझ के आदार पर यात्रा किये होंगे रेकन एक बालक के अवस्ता से जवानी में पौस्ते है नहीं हमें उनको दुर्ड़नी की आवश्च्ता बहुत ही जरूरी है उनलाइन क्लास के नाम लेकर कमरे में गुसकर दौर बंद करके बैटने पर वास्तों में हो ही कर रहे है यह दूर्ड़नी की आवश्रकता है तो उशन के लिए जब हम उनको बिर्षते हैं तो सच मुझ में तूशन में ही जा रहे हैं यह दूंड़ने की आवश्च रकता है माता पिता उसी तरह जब ईश्चू को दूंड़ने गए तब उन्होंने इस प्रकार जो देखा वो उनके लिए पूरी तरह अलग ही था वो उनके लिए दर्दनाक नहीं था कारण तीन दिनों के बाएं एक दिन पुरा होने के बाद उनको समझ में आया इश्चू उनके साथ नहीं है और दो दिन ले रहे है कारण अन्य यात्री जिस तान में गए वह सब उन्होंने दूंड़ा होगा और तिसरे दिन परमेश्चर के मंदिर में प्रभू ईश्चू को उपदेशोकों के बीच में बेटे हुए उनकी सुमते और उनसे प्रश्न करते हुए पाये और वच्छन वहा लिखा है ईश्चू मसी की बाते सुनकर उनके समझ और उत्रों से वे चकित हो गए इस प्रकार का एक ईश्चू को देखकर उसके माता पिता भी चकित हो गए तीन दिन बड़े दुख के साथ उस माता पिता ने उनके बेटों को दूंड रहे है परंतु उनके दूंडने के अंथ में उनका दुख पूरी तरह दूर हो गया इश्चू को एक अलगदाई के अनुबव में वे देख रहे है वे प्रियो लोगो परमेशर हम में एक दूंडना चाते है और दूंडने का अंचाम दुख नहीं परंतु आनद का बरपूरी होना चाहिए मेरे बच्चे अच्छे है और हमेशा अच्छे ही रहेंगे ये समझ के साथ हमें आगे नहीं बढ़ना है बलकि दूंडना के साथ परमेशर के सामने आत्मा में भर कर वचन का पालन करने वाले होने के लिए हम उनको प्रेरना देंगे संतानों में एक दुड़ता परमेश्वर सोय दे सच्चाई से परमेश्वर की सेवा करने के लिए दुड़ता आके बंद करेंगे प्रार्थ न करेंगे ही पवित्र पिता आपको ही विश्वास करते वे आप में बरुसा रखते वे आपके अग्यों के अनुसार जीने के लिए एक दुरता हमारे जीवर में आप देना एश्यो मसी के नाम से ही आमे